जय यीशु मसीह की। हमारे सभी भाई बहनों के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से नमस्ते। Praise the Lord, God bless you. एक छोटा सा प्रार्थना करेंगे, क्योंकि फिर से कोरोना का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। उसके लिए भगवान से अपने गलतियों की क्षमा मांग के प्रभु कि कोरोना का प्रभाव दूर हटा और सबको अच्छा स्वास्थ्य दे, ज्ञान दे, बुद्धि दे, बल दे, शक्ति दे। प्रार्थना करते हैं। हे हमारे प्यारे प्रभु, मेरे पिता परमात्मा पवित्र आत्मा के नाम से प्रभु तेरी प्रार्थना करते हैं। तेरा आशीर्वाद दे, आशीषों से भरपूर कर स्वामी। हम पापी हैं, दोषी हैं, अपराधी हैं, हमारे पापों को, शापों को, दोषों को प्रभु तेरे पवित्र खून से धो के शुद्ध कर, पवित्र आत्मा से शुद्ध कर स्वामी। हे परमेश्वर, ये महामारी को दूर हटाने के लिए प्रार्थना करते हैं, कोरोना वायरस को दूर हटाने के लिए प्रार्थना करते हैं। तेरा आशीर्वाद दे, आशीषों से भरपूर कर स्वामी। सुख शांति दे, शांति समाधान के साथ में सबको जीवन यापन करने के लिए प्रभु तेरी प्रार्थना करते हैं। हे परमेश्वर, तुझे हर एक इंसान मानने के लिए, हर एक घुटना टेकने के लिए, हर एक जुबान कबूलने के लिए प्रार्थना करते हैं। आशीर्वाद दे प्रभु यीशु के नाम की महिमा हो, जय जयकार हो। प्रभु यीशु मसीहा के नाम से मांगते हैं, बोलो आमीन, आमीन। आज का वचन है जय यीशु मसीह की, हालेलुया। भजन संहिता हंड्रेड चैप्टर, सौ अध्याय। तो पहले वचन को पढ़ेंगे। यहाँ पर हेडिंग में प्रभु हमारे हमारे से बात कर रहे हैं, परमेश्वर की स्तुति का गीत, परमेश्वर की स्तुति का गीत। क्योंकि उनकी स्तुति करते हुए हम गाना गाते उनको मनाएंगे और उनसे जब हम बात करेंगे तो उन्हों हमारे से बात करेंगे। और यदि हम उनकी स्तुति नहीं करेंगे, उनके लिए हम खुश नहीं करेंगे, तो उन्होंने भी हमारे लिए खुश नहीं करेंगे। इसलिए यहाँ पर अच्छा, बहुत ही अच्छा वचन प्रभु ने हमारे लिए बताए हैं आज, तो उसके लिए धन्यवाद करते हैं। हे सारी पृथ्वी के लोगों, यहोवा का जय जयकार करो, आनंद से यहोवा की आराधना करो, जय जयकार के साथ में उसके सम्मुख आओ। निश्चय जानो कि यहोवा ही परमेश्वर है, उसी ने हमको बनाया है और हम उसी के हैं, हम उसी की प्रजा और उसकी चराई की भेड़ें हैं। उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करो। उसका धन्यवाद करो और उसके नाम को धन्य कहो, क्योंकि यहोवा भला है, उसकी करुणा सदा के लिए है और उसकी सच्चाई पीढ़ी से पीढ़ी तक बनी रहती है। प्रभु के नाम से धन्यवाद। बहुत सुंदर वचन प्रभु बात कर रहे हैं कि सारी पृथ्वी के लोगों, पूरे संसार के लिए बात कर रहे हैं। हमारी पृथ्वी के के ऊपर जहाँ जहाँ तक मनुष्य बसे हुए हैं, भूमि के ऊपर बसे हुए हैं, चाहे भारत देश हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे जापान, लंदन हो, कहीं पे भी हो, तो पूरी पृथ्वी के लिए परमेश्वर दावीद महाराज से बात कर रहे हैं और क्या बता रहे हैं कि सारी पृथ्वी के लोगों जय जयकार करो, क्योंकि परमेश्वर बहुत महान है, धन्य है और उन्होंने हमारे लिए अद्भुत कार्य किए हैं। आनंद से यहोवा की आराधना करो। क्या बोल रहे हैं? आनंद से, कुड़कुड़ाते हुए नहीं और मन में कुछ रख के नहीं, अच्छे आनंद से, संतोष से उनकी जय जयकार करते हुए आराधना करो। निश्चय जानो कि यहोवा ही परमेश्वर है और इसमें डाउट नहीं है कि परमेश्वर कौन है। यहोवा यीशु मसीह ही हमारा परमेश्वर है। इसको हम आज क्या करना है? निश्चय कर लेना है। इसमें संदेह नहीं करना, इसमें डाउट नहीं करना, इसी में हम किसी प्रकार की हेराफेरी नहीं कर सकते कि रियली हकीकत में परमेश्वर कौन है। हमारा प्रभु यीशु यहोवा ही हमारा परमेश्वर है। उसी ने हमको बनाया है और हम उसी के हैं। क्या बता रहे हैं? उसने हमको बताया, जब आदम को मट्टी से बनाया तो आदम के द्वारा पूरा संसार बना है, इसलिए हम उसी के बनाए हुए हैं और उसी की हम चराई की भेड़ें हैं, क्योंकि जब उन्हें हमारे को चराता है तभी हमारे को खाना मिलता है, नहीं तो हमारे को खाना नहीं मिलता। यदि भूमि भूमि हमारे को उपज नहीं देगी तो हमारे को भोजन कहाँ से मिलेगा? तो वही हमारे लिए खाने पीने की व्यवस्था करता है, हर तरह से हमारे लिए खुश रखने के लिए। हम उसको खुश रखेंगे तब वो हमको खुश रखेगा, क्योंकि हमारे सुख में, दुख में, समस्याओं में, शोधनाओं में, बाधाओं में, मुसीबत में और सारी बीमारियों में और हर एक समस्या में हम उसको याद करेंगे तो वह हमको याद करेगा। इसलिए हम परमेश्वर का हमेशा धन्यवाद करते रहना है, धन्यवाद की बलि चढ़ाते रहना है, क्योंकि हम उन्हें हमारा गरड़िया है और हम उसकी भेड़ें हैं, तो उन्हें हमारा कुछ चराता है। उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करो। जब हम मंदिर में जाते हैं, प्रभु के पवित्र स्थान में, चर्च में, या कहा जाए तो भगवान की जहाँ स्तुति आराधना होती है, उसके घर में हम जब प्रवेश करते हैं, उसके फाटक के अंदर, उसके दरवाजे के अंदर जाते हैं, तो सबसे पहले क्या बोलना है? हे प्रभु तुझे धन्यवाद कि यहाँ तक तूने आने के लिए हमें एक टाइम दिया और मौका दिया, और हम उसके लिए तुझे धन्यवाद करते हैं। और उसके आंगनों में आके उसकी स्तुति करते हुए प्रवेश करना है। हालेलुया, स्तुति महिमा। ऐसा हमारे को जो भी भगवान का भजन आता हो, कोई सी भी भाषा में गा सकते हैं, तो उनकी भजन गाते हुए अंदर प्रवेश करना है। उसका धन्यवाद करो और उसके नाम को धन्य कहो। प्रभु का धन्यवाद करते रहना है, हमेशा धन्यवाद की बलियां चढ़ाते रहना है, और उनका नाम सब नामों से अधिक महान है। हम्म?
क्योंकि उनके नाम के अलावा कोई ऐसा नाम नहीं है कि जो तुमको स्वर्ग में लेके जाए। हमारा परमेश्वर स्वर्ग के लिए हमें तैयार कर रहा है, इसलिए आज हम तैयार हो जाओ। अभी थोड़ा सा टाइम बचा है, वो टाइम को यदि हम पकड़ लो और यदि हम आलस करके नहीं भगवान को छोड़ देंगे, त्याग देंगे और या किसी मुसीबत में पड़ के नहीं उसको दूर हटा देंगे, तो ये हम गलती करेंगे। क्योंकि अभी हमारे पास में टाइम है, वो टाइम को पकड़ के नहीं हम उसका धन्यवाद करते हुए उनके नाम का धन्यवाद करना है। क्योंकि यहोवा भला है, उसकी करुणा सदा के लिए। क्योंकि वो कैसा है, बहुत भला है, बहुत ही अच्छा है। यदि हम उसे रो के गिड़गिड़ा के प्रार्थना करते हैं तो हमारे ऊपर करुणा, कृपा, दया, प्रेम बरसाता है और हमारे लिए हमेशा के लिए उन्हें आशीर्वाद देता है, हमेशा के लिए हमारे को चलाता फिरता, खिलाता फिरता है और उसकी सच्चाई पीढ़ी से पीढ़ी तक बनी रहती है। क्योंकि वो आजकल के लिए नहीं, एक पीढ़ी नहीं, हजार पीढ़ियाँ भी उतर निकल जाएं तो उनकी सत्यता और उनका सत्य वचन हमेशा के लिए बना रहता है। तो हम ऐसे परमेश्वर, ऐसे प्रभु को मानने के लिए जल्दी से जल्दी आएँ, आगे आएँ, देर ना करें, क्योंकि अभी समय ख़त्म होने वाला है, परमेश्वर आने वाला है। उसके लिए हम है ना वाट जोहते हैं, हम देखते हैं कि हमारे परमेश्वर के लिए हम यदि उसको याद करेंगे तो हमें वो परलोक के राज्य में ले लेके जाएगा और हमें अपने पास में खिलाएगा, पिलाएगा, हर तरह से जिलाएगा। इसके लिए आज हम आज का सुख नहीं देखना है, हमारे कई करोड़ों साल का सुख देखना है और अजन्म काल तक सुख देखना है। इसके लिए उसके लिए धन्यवाद करके नहीं उसके कामों को हम आगे बढ़ाना है और उसके नाम से धन्यवाद करते हुए उसके लिए जो उसका वचन हम पढ़ रहे हैं उसको फॉलो करके नहीं आगे चलते जाना है। प्रभु के लिए धन्यवाद करते हैं, ये वचन को समाप्त करते हैं। प्रभु यीशु के नाम की जय जयकार हो। आप सब सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। हमारा फ़ोन नंबर है double nine four eight double three double six nine five. तो किसी को किसी प्रकार की मुसीबत है या कोरोना का प्रॉब्लम है या कोई बीमारी है या कोई किडनी प्रॉब्लम है, हार्ट प्रॉब्लम है, हर एक प्रॉब्लम के लिए छोटे से छोटे बुखार से लेके बड़ी से बड़ी एड्स की बीमारी भी प्रभु हमारी प्रार्थना के द्वारा अच्छा करता है, स्वस्थता देता है, चंगाई देता है, छुटकारा देता है। उसके लिए परमेश्वर के लिए धन्यवाद करते हैं। आमीन। Thank you Jesus, hallelujah.